तो हेलो गाइस, क्या हाल है आप सभी का? मैं अपने इस चैनल और इस नए वीडियो में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूँ। चाहे मैं आप सभी लोगों को बता दूँ गाइस, मैं मेरा दिमाग चकरा रहा है क्योंकि मेरा स्पेशल वीडियो नहीं बन पाया और इस हफ़्ते भी कोई अच्छा खासा वीडियो नहीं आ पाया मेरा। माफ़ कर दो यार, मतलब कैसे लाता हूँ आप सभी के लिए। परफेक्शन से किया था, पूरी डबिंग ख़राब हो गई पहली तो स्पेशल वीडियो की। अब इस हफ़्ते तो यही एक आप वीडियो आ पाएगा आज, तो माफ़ करिएगा, रिडल वीडियो भी नहीं आ पाएगा इसलिए दोस्तों, क्योंकि क्या कहूँ, मतलब बनाया था बहुत ज़्यादा ही वीडियो स्पेशल वाला यूट्यूबर्स के लिए जो था, नहीं आ पाएगा इस हफ्ते, माफ़ कर देना। अगले हफ्ते ज़रूर से आएगा। बहुत सारे प्लान्स तो किए थे इस हफ्ते और अगले हफ्ते के लिए, लेकिन अब वही आ पाएगा दोस्तों, ठीक है। तो एक वो स्पेशल वीडियो आ जाएगा, दो एनिमेटेड रिडल वीडियो आ जाएंगे। और इस हफ्ते इस नई सीरीज़ को शुरू कर रहा हूँ मैं, ONE MOVIE MANY REMAKE नाम है इसका, जिसमें मैं आपको एक ऐसी फिल्म के बारे में बताऊंगा जिसके अलग अलग लैंग्वेज में बहुत सारे रीमेक बने हैं। तो चलिए ONE MOVIE MANY REMAKE का एपिसोड नंबर वन में शुरू करता हूँ, लेकिन उसी के साथ आप सभी लोगों को बता दूँ कि मेरा जो स्पेशल वीडियो कल अगले हफ्ते आ जाएगा और उसी के साथ दो एक्स्ट्रा वीडियोस भी आएंगे एनिमेटेड रिडल को छोड़ दे। तो let's start the video. Hello friends, मेरा नाम क्रिकेट और आप देख रहे हैं cricket for all. This is my intro. Film Varsham, इस फिल्म को रिलीज़ किया गया था चौदह जनवरी साल दो हज़ार चार में। फिल्म को डायरेक्ट किया था शोभन ने और इस फिल्म की स्टोरी लिखी थी, इन फिल्म के स्टोरी राइटर थे वीरू पोटला। फिल्म को प्रोड्यूस किया था एम एस राजू ने और फिल्म के एडिटर थे, यानी एडिटिंग की थी कृष्णा रेड्डी ने। फिल्म में म्यूजिक दिया था देवी श्री प्रसाद ने। के साथ साथ फिल्म के सिनेमाटोग्राफर थे एस गोपाल रेड्डी और उसी के साथ इस फिल्म के कोरियोग्राफर थे प्रभु देवा। अब बात कर लेते हैं फिल्म की कास्टिंग की। तो फिल्म में नजर आए थे रेबल स्टार प्रभास, त्रिशा कृष्णन, गोपीचंद, प्रकाश राज, सुनील, प्रकाश रेड्डी, रघु बाबू, चंद्रमोहन। अब बात कर लेते हैं इसके साथ साथ अब बात कर लेते हैं फिल्म के स्क्रीन प्ले और डायलॉग राइटर की। तो फिल्म के स्क्रीन प्ले दिया था एम एस राजू ने ही और फिल्म के डायलॉग राइटर थे परुचुरी ब्रदर्स। अब बात कर लेते हैं फिल्म के ऑडियंस रिस्पांस के बारे में। तो फिल्म को ऑडियंस की तरफ से बहुत ज़बरदस्त रिस्पांस मिला था क्योंकि आईएमडीबी रेटिंग में टेन में से सेवन पॉइंट टू और एट्टी परसेंट गूगल यूजर्स ने लाइक किया था और हंड्रेड परसेंट रोटन टमाटोज भी मिले थे इस फिल्म को। अब बात कर लेते हैं इस फिल्म के बजट, बॉक्स ऑफिस परफॉर्मेंस और वर्डिक्ट और एक फैक्ट के बारे में। तो फिल्म को लगभग दस करोड़ के बजट के साथ बनाया गया था और फिल्म ने इक्कीस करोड़
का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और फिल्म बॉक्स ऑफिस पे सुपर हिट रही थी।
के साथ साथ फिल्म के सुमंत आर्ट प्रोडक्शंस कंपनी के द्वारा फिल्म को प्रोड्यूस किया गया था और एक सौ उनसठ मिनट की लेंथ यानी एक सौ उनसठ मिनट की लेंथ वाली ये फिल्म
बॉक्स ऑफिस पे एक बड़ी सुपर हिट मूवी साबित हुई थी।
और अब बात कर लेते हैं फ़िल्म के नॉमिनेशन अवार्ड्स की और फिर एक फैक्ट के बारे में। तो मैं बता दूँ दोस्तों, इस फ़िल्म को उस साल
बेस्ट फीमेल बैक सिंगर का अवार्ड के एस चित्रा जी को, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था त्रिशा कृष्णन को, बेस्ट सिनेमाटोग्राफर का अवार्ड मिला था एस गोपाल रेड्डी को, बेस्ट कोरियोग्राफर का अवार्ड मिला था प्रभु देवा को, बेस्ट फ़िल्म का तेलुगु फिल्म फेयर अवार्ड मिला था इस फ़िल्म को और उसी के साथ ढेरों और भी बहुत सारे अवार्ड्स हमें इस फ़िल्म को मिले थे। उसी के साथ फ़िल्म के लिए प्रभास को लीड रोल का नॉमिनेशन और गोपीचंद को बेस्ट विलन का भी नॉमिनेशन मिला था। लेकिन ये दोनों अवार्ड्स ये दोनों एक्टर्स नहीं जीत पाए थे। उसके अलावा भी बहुत सारे और भी अवार्ड्स इस फ़िल्म ने अपने नाम किए थे। अब बात कर लेते हैं इस फ़िल्म के एक फैक्ट के बारे में। तो इस फ़िल्म का क्लैश हुआ था उसी साल आई हुई एक्शन फैंटेसी मूवी अंजी से, जिसे 15 जनवरी साल 2004 में रिलीज़ किया गया था। फ़िल्म में लीड रोल में चिरंजीवी देखने को मिले थे, जो तेलुगु के मेगा स्टार कहलाते हैं। फ़िल्म एक एक्शन फैंटेसी मूवी थी, जिसे करीबन 18 करोड़ के बजट के साथ बनाया गया था। वहीं फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पे पाँच करोड़ का ही बिज़नेस किया और फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पे फ्लॉप साबित हुई। हाँ दोस्तों, फ़िल्म का वर्डिक्ट फ्लॉप था और इसके इन दोनों कंपैरिजन में वर्षा मूवी ने बाजी मार ली थी। हाँ दोस्तों, फ़िल्म वर्षा ने बाजी मारी थी। उसी के साथ अब बात कर लेते हैं इस दोनों फ़िल्मों के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। तो पहले बात कर लेते हैं मेगा स्टार चिरंजीवी की फ़िल्म अंजी के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। तो इस फ़िल्म को सभी लोगों ने हिंदी डब्ड वर्जन में डायलर द डेयरिंग नाम से डब करवाया था। हाँ दोस्तों, इस फ़िल्म के हिंदी डब्ड वर्जन को आप डायलर द डेयरिंग नाम से देख सकते हैं। वहीं वर्षा मूवी के हिंदी डब्ड वर्जन को Baarish the season of love नाम से डब करवाया गया था। तो अगर आपको अंजी मूवी हिंदी में देखनी है तो डायलर द डेयरिंग नाम से, अगर वर्षा मूवी देखनी है तो Baarish the season of love नाम से गोल्ड माइंस पे। तो ये तो बात हो गई साल 2004 में आई super hit Telugu language film Varsham के बजट, बॉक्स ऑफ़िस परफॉर्मेंस और उसके एक फैक्ट के बारे में और अंजी मूवी के बारे में। बात कर लेते हैं इसके सारे remake versions के बारे में। तो चलिए इसके सारे remake versions पे भी गौर करते हैं। तो इस फ़िल्म यानी वर्षाम की इतनी ज़बरदस्त सफलता को देखते हुए अभी तक इसके कुल तीन remake बनाए गए हैं। चलिए उन पर गौर करते हैं। जिसका पहला remake साल 2004 में बनाया गया था ओडिया लैंग्वेज में बरसा माय डार्लिंग नाम से, जिसे वी प्रभाकर जी ने डायरेक्ट किया था। वही फ़िल्म में लीड रोल में अनुभव मनोमती और अंकिता बनर्जी देखने को मिली। वहीं इस फ़िल्म को आईएमडीबी रेटिंग पर 7.0 की धमाकेदार रेटिंग मिली है। और इस फ़िल्म का बजट तो हमें नहीं पता चल पाया, लेकिन ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पे एक सुपर हिट रही थी। हाँ उस फ़िल्म का वर्डिक्ट सुपर हिट था। अब बात करें इसके सेकंड remake तो इसका सेकंड remake साल 2005 में 30 सितंबर को तमिल लैंग्वेज में बनाया गया था मझई नाम से, जिसे डायरेक्ट किया था एस राजकुमार ने। लीड रोल में जयम रवि, श्रिया शरण और, और राहुल देव हमें देखने को मिले थे। फ़िल्म को आईएमडीबी रेटिंग पर 4.7 की कम आईएमडीबी रेटिंग और एक है टैग हासिल कर पाई। हाँ दोस्तों, फ़िल्म एक एवरेज हो पाई थी। यहाँ फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस को लेकर कोई भी रिपोर्ट्स नहीं मिल पाया था हमें, लेकिन ये फ़िल्म बॉक्स पे एवरेज हुई थी। अब बात कर लेते हैं फ़िल्म के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। तो ये फ़िल्म हिंदी में गुंडा राज मिटा देंगे नाम से पेन मूवीज़ के यूट्यूब चैनल पे ऑफिशियली मौजूद है, जाके देख लीजिए। बात कर लेते हैं इस फ़िल्म यानी Varsham के आखिरी तीसरे remake के बारे में, जिसका आखिरी remake साल 2016 में हिंदी लैंग्वेज में अप्रैल के मंथ में बना था। बाघी नाम से, जिस फ़िल्म को डायरेक्ट किया था साबिर खान ने। फ़िल्म में लीड रोल में टाइगर श्रॉफ, श्रद्धा कपूर और सुधीर बाबू देखने को मिले थे। फ़िल्म को आईएमडीबी रेटिंग पे 5.2 की आईएमडीबी रेटिंग मिली और 37 करोड़ के बजट के साथ बनाया गया। वहीं फ़िल्म को इंडिया नेट से लगभग 76 करोड़ का कलेक्शन हुआ था, लगभग 75 या 6 और फ़िल्म ने वर्ल्ड वाइड से 127 करोड़ का किया था और फ़िल्म का वर्डिक्ट सुपरहिट था। फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट रही थी और टाइगर श्रॉफ के करियर की पहली सुपरहिट फ़िल्म बनी थी। और उसी के साथ बता दोस्तों, इस फ़िल्म का जो लास्ट बिल्डिंग वाला सीन था वो हॉलीवुड की एक फ़िल्म द रेड से कॉपी किया गया था, यानी वो Varsham से नहीं कॉपी था, हॉलीवुड फ़िल्म द रेड से कॉपी था। तो ये तो बात हुई चार में आई तेलुगु फ़िल्म Varsham के बजट, बॉक्स ऑफ़िस परफॉर्मेंस, एक फैक्ट और सारे remake versions के बारे में। आपको कौन सी फ़िल्म सबसे ज़्यादा पसंद आई है और कौन सी फ़िल्म आपने देखी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। और आप ये भी बताइएगा कि आप सबने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं। नहीं किया तो भाई अभी तुरंत सब्सक्राइब करो CRAZY FOR ALL को और बेल आइकन दबाओ नोटिफिकेशंस पाने के लिए। और, और भाई प्लीज़ लाइक करो, बहुत मेहनत की है तो प्लीज़ लाइक कर दो। और उसी के साथ मिलता हूँ किसी और ऐसी धमाकेदार वीडियो में या ONE MOVIE MANY REMAKE एपिसोड के वन कैसा लगा बताइएगा बॉक्स में, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, और लाइक करिए वीडियो को। एक और बार बोल रहा हूँ, प्लीज़ कर देना यार, तुम्हारा क्या जा रहा है। तो ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय Bharat and subscribe my channel. Bye.